Hi everyone, this is Anam, welcome to PhD Jobs and Admission. So आज के इस वीडियो में हम CCSU यानी chaudhary charan सिंह यूनिवर्सिटी के PhD एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए आज के इस सेशन में हम Research Methodology के इंपॉर्टेंट MCQs देखने जा रहे हैं। कि जिससे कि आप सभी को पता है CCSU के PhD entrance examination के आपका एग्जामिनेशन जो स्केड्यूल है रिलीज हो चुका, आपका जो एग्जाम है आप PhD entrance examination third and fourth of December को कंडक्ट करवाया जाएगा। ठीक है, यानी आज से आपके पास ten to twelve days remaining है प्रिपरेशंस के लिए। तो आपको किस तरीके से प्रिपरेशंस करना है, क्योंकि आपका जो पेपर वन होता है वो काफ़ी सारे यूनिट्स पर बेस्ड होता है, तो आपको किस तरीके से प्रिपरेशंस करनी है, आपको कौन से कंटेंट फॉलो करना है, किस तरीके से इन कम से कम डेज में आपको प्रिपरेशंस करनी है, ये सारी चीज़ें हमारे कोर्स में हम आपको बताते हैं। तो स्क्रीन पर जो नीचे नंबर हाईलाइट हो रहा है WhatsApp नंबर है ये हमारा, आपको इस नंबर पर हमें कॉन्टैक्ट करना है। तो आज के इस सेशन को आपको अच्छी तरीके से देख लेना है। जो भी आपके डाउट्स है, जो भी आपके क्वेश्चन है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए आज के आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। So let's begin with today's session. मैंने आपके साथ शेयर करा पेपर वन आपका काफ़ी सारे यूनिट्स पर बेस्ड रहता है, जैसे कि सेवन यूनिट्स है, Research Methodology, mathematical reasoning, data interpretation, ICT, communication. तो इस तरीके से आपके सेवन यूनिट्स पर पेपर वन बेस्ड होता है, जिसमें हम आपको video lectures, notes, mock test, revision MCQs, PDF, ये सारी चीज़ें आपको एक ही जगह पर हम प्रोवाइड करते हैं विथ मिनिमम प्राइस। ठीक है, मिनिमम प्राइस में हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें प्रोवाइड करने की कोशिश करते हैं, जिससे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो। ये सारा कंटेंट आपको हम बायलिंगुअल लैंग्वेजेस में प्रोवाइड करते हैं, यानी Hindi as well as in English, दोनों लैंग्वेज में आपको ये कंटेंट देखने मिलेगा। और यहाँ पर इस कंटेंट की हम गारंटी देते हैं कि हम आपको इतना प्रिपेयर करवा देंगे कि आप एटलीस्ट पासिंग मार्क्स तक मार्क्स स्कोर कर सको। तो हमारी हमारे कोर्स में जो हम आपको गाइड करते रहते हैं, हमारे जो एक्सपर्ट्स होते हैं, हमारे जो टीचर्स की टीम है, वो आपको इतना गाइड करवा देते हैं कि आप एटलीस्ट पासिंग मार्क्स तक तो मार्क्स स्कोर कर सको। तो हम आपको टाइम टू टाइम प्रॉपरली सारी चीज़ें बताते रहते हैं, उसका आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जैसे भी आपके नोटिफिकेशंस आते हैं यूनिवर्सिटी की तरफ से, वो भी हम आपको टाइम टू टाइम बताते रहते हैं। तो याद रखना है आपको ज़्यादा से ज़्यादा टाइम नहीं रह गया आपके पास, जल्द से जल्द आपको प्रिपरेशन को स्टार्ट करना है। तो स्क्रीन पर जो नंबर नजर आ रहा है इस पर आप WhatsApp के थ्रू हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो, या फिर आप हमारे ऐप के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो, जिसके लिए लिंक मैंने आपके साथ नीचे comment section as well as description box में भी शेयर कर रखा है। So that's it and let's begin with the today's session.
Coefficient correlation between two groups is minus one point zero nine. It indicates A or N. So इस क्वेश्चन में हमें कोरिलेशनल रिसर्च में एक कोएफिशिएंट होता है, इससे रिलेटेड हमें क्वेश्चन दिया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके कोरिलेशनल रिसर्च में कोएफिशिएंट होता है जिसका नाम होता है Karl Pearson's कोएफिशिएंट। तो ये साइंटिस्ट का नाम है कार्ल पियर्सन, इन्होंने एक कोएफिशिएंट दिया था कोरिलेशनल रिसर्च में जिसे हम कहते हैं कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, अगेन मैं रिपीट कर रही हूँ, और एग्जाम में इस कोएफिशिएंट से, कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट से एक क्वेश्चन आपको कंपलसरी पूछा ही जाता है। सो, हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। जैसे इस क्वेश्चन में हमें पूछ रहा है कि कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट, इस कोएफिशिएंट की वैल्यू माइनस वन पॉइंट जीरो नाइन है। सो ये क्या इंडिकेट कर रहा है कि ये स्ट्रॉन्ग कोरिलेशन इंडिकेट कर रहा है या फिर स्ट्रॉन्ग नेगेटिव कोरिलेशन या फिर कॉज एंड इफेक्ट कोरिलेशन या फिर कंप्यूटेशन में कुछ एरर्स हो गए। सो, आपको याद रखना है कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट जो होता है, इस कोएफिशिएंट की वैल्यू माइनस वन से प्लस वन के बीच में लाई करती है। सो माइनस वन से प्लस वन के बीच में जितने भी वैल्यू होंगे वो आपके कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट को इंडिकेट करते हैं। अगर आपके कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट की वैल्यू माइनस वन है, दैट मीन्स आपके जो कोरिलेशनल रिसर्च में वेरिएबल्स है वो स्ट्रॉन्ग नेगेटिव कोरिलेटेड है, उनमें स्ट्रांगली नेगेटिव कोरिलेशन है। अगर आपके कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट की वैल्यू प्लस वन है, दैट मीन्स आपके जो कोरिलेशनल रिसर्च है, कोरिलेशनल रिसर्च में आपके जो वेरिएबल्स होते हैं उनके बीच में स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव कोरिलेशन होगा। और अगर आपके कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट की वैल्यू जीरो होती है, दैट मीन्स आपके जो वेरिएबल्स है वेरिएबल्स के बीच में कोई भी रिलेशन नहीं है। सो, यही इंडिकेट करता है आपका कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट। और यहाँ पर हमें कोएफिशिएंट की वैल्यू माइनस वन पॉइंट जीरो नाइन यानी माइनस वन से ज्यादा दिया गया है। सो, ऐसी कोई वैल्यू कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट में लाई नहीं करती है। तो यहाँ पर आपकी minus one point zero nine value आ रही है, मतलब आपसे कुछ मिस्टेक्स हुई है, कुछ कंप्यूटेशन में। अगर आपने जो आपके पास डेटा आया है, आपने जो डेटा कलेक्ट करा है, आप उसको कंप्यूट कर रहे हैं, मतलब आप उस डेटा को प्रॉपर अरेंज कर रहे हो, आप उसको टैबुलेशन मोड में फिक्स कर रहे हो, आप जैसे भी आपके पास डेटा आ रहा है उसको आप कंप्यूट कर रहे हो, तो कंप्यूटेशन में आपसे हो सकता है कुछ मिस्टेक्स हो गई हो, जिसे हम कहते हैं एरर्स इन कंप्यूटेशन। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, इस क्वेश्चन का आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। Next, The type of error in which research study over which the researcher has no control is called. So इस क्वेश्चन में भी पूछ रहा है कि रिसर्च में एक ऐसा एरर, ऐसे टाइप का एरर जिस पर रिसर्चर का कोई कंट्रोल नहीं है, तो उस एरर को हम क्या कहेंगे? क्या उस एरर को हम टाइप वन एरर कहेंगे या फिर टाइप टू एरर या फिर रैंडम एरर कहेंगे? तो याद रखिए रिसर्च में बेसिकली मेनली दो ही टाइप के एरर होता है, जिसे हम कहते हैं type one error and type two error. अब ये एरर होते क्या है, तो आपको याद रखना है। रिसर्च में रिसर्चर हमेशा अपनी हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हैं। अब जब भी रिसर्चर अपनी हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हैं, हमेशा नल हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हैं। अब नल हाइपोथेसिस बताती है कि वेरिएबल्स के बीच में कोई रिलेशन नहीं है।
इसे हम कहते हैं नल हाइपोथेसिस। और याद रखिएगा एग्जाम में ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि रिसर्चर अपने रिसर्च में कौन सी हाइपोथेसिस को सिर्फ टेस्ट करते हैं। सो, याद रखिएगा रिसर्च में रिसर्चर हमेशा सिर्फ और सिर्फ नल हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हैं। अगर नल हाइपोथेसिस सही निकली तो रिसर्चर उसे एक्सेप्ट कर लेते हैं, या फिर नल हाइपोथेसिस को अगर रिसर्चर रिजेक्ट करते तो ऑटोमेटिकली आपके अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को रिसर्चर एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब type one error and type two error, जैसे हमें ऑप्शन ए और बी दिया गया है तो ये एरर होते क्या है हम इस टेबल के थ्रू देख लेते हैं। तो टाइप वन एरर कब होता है, जब आपकी जो नल हाइपोथेसिस है वो ट्रू होती है। नल हाइपोथेसिस ट्रू होने के बाद आप उसे रिजेक्ट कर लेते हो। आपकी नल हाइपोथेसिस ट्रू है, ट्रू होने पर आपने इसको रिजेक्ट कर लिया तो ये आपकी हो जाती है टाइप वन एरर। और टाइप टू एरर कब होता है, जब आपकी नल हाइपोथेसिस फॉल्स होती है। फॉल्स होने पर भी आप उसे एक्सेप्ट कर लेते हो। फॉल्स होने पर आपने उसे क्या कर लिया, एक्सेप्ट कर लिया, तो ये आपकी हो जाएगी type two error. So type one error को हम अल्फा से डिनोट करते हैं एंड टाइप टू एरर को हम बीटा से डिनोट करते हैं। सो, लेकिन हमें यहाँ पर नल और ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस से कुछ रिलेटेड नहीं ऑप्शन दिया गया है, हमें बस यही दिया गया है इस क्वेश्चन में कि ऐसा एरर जिसमें रिसर्चर का कोई कंट्रोल नहीं हो। इस पर रिसर्चर का कंट्रोल होता है, type one and type two error में रिसर्चर का कंट्रोल होता है, लेकिन एक ऐसा एरर जिस पर रिसर्चर का कंट्रोल नहीं होता उसे हम कहते हैं रैंडम एरर। कोई भी एरर अकर हो जाता है रैंडमली, किसी भी तरीके से एरर हो जाता है जिसमें रिसर्चर उस चीजों को कंट्रोल नहीं कर सकते। जैसे फॉर एग्जांपल कोई प्लांट पर स्टडी हो रही है, सो टेम्परेचर उस पर अफेक्ट कर सकता है, सो टेम्परेचर ये अफेक्ट कर रहा है तो ये रैंडमली एरर अकर हो जाता है जिस पर रिसर्चर का कोई कंट्रोल नहीं हो। सो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा option C, random error. Next, which law is related to sample investigation. So इस क्वेश्चन में हम पूछ रहा है कि सैंपल इन्वेस्टिगेशन से कौन सा लॉ रिलेटेड है। सो याद रखिएगा सैंपल इन्वेस्टिगेशन होता क्या है आपको पहले ये पता होना चाहिए। मतलब आप जब सैंपल सेलेक्ट करते हो तो आप किस किस तरीके से सैंपल सेलेक्ट करते हो, आप कैसे सैंपल सेलेक्ट कर रहे हो, कितना आपका सैंपल में कितने मेंबर्स हो रहे हैं, क्या आपने ज्यादा आपके सैंपल्स को चुन लिया या फिर आपने बहुत कम आपके सैंपल्स को चुन लिया, उसे हम कहते हैं सैंपल इन्वेस्टिगेशन। यानी सैंपल पर आप कैसे स्टडी परफॉर्म कर रहे हो उसे हम कहते हैं सैंपल इन्वेस्टिगेशन। अब सैंपल इन्वेस्टिगेशन से आपके जो लॉ रिलेटेड होते हैं, ये दोनों भी लॉ होते हैं, law of statistical regularity and law of inertia of large numbers. ये दोनों भी लॉ बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर आप सैंपल पर इन्वेस्टिगेशन करो तो आपको ये दोनों लॉ को फॉलो करना होता है। अब ये दोनों लॉ होते क्या है, तो हम यहाँ पर देखते हैं इस डेफिनेशन में। So law of statistical regularity क्या होता है कि आपने जो भी आपके सैंपल सेलेक्ट कर रहे हैं रैंडमली, जो भी आपके पास सैंपल हो गए वो आपकी पूरी पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करना चाहिए, तभी आप उस सैंपल पर स्टडी परफॉर्म करते हो या फिर इन्वेस्टिगेशन परफॉर्म करते हो और तभी आपको सही रिजल्ट भी मिलेंगे।
तो उसे कहते हैं हम law of statistical regularity. Of law of inertia of large numbers बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसे हम principle of stability of mass data भी कहते हैं। याद रखना है, एग्जाम में आपको इस नाम से भी आ सकता है और इस नाम से भी आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सैंपल इन्वेस्टिगेशन में कौन से लॉ रिलेटेड होते हैं। So law of inertia of large number, principle of stability of mass data, ये दोनों लॉ होते क्या है? So law of inertia of large numbers, जैसे लार्ज नंबर्स लिखा है यहाँ पर, लार्ज नंबर्स का मतलब होता है कि आपका जितना ज्यादा आप सैंपल सेलेक्ट करोगे उतना कम आपके एरर आने के चांसेस होंगे, मतलब उतना एक्यूरेट आपके रिजल्ट आ सकते हैं, उतने सही आपके रिजल्ट आ सकते हैं। तो याद रखिएगा, जब भी आप आपके सैंपल का साइज लार्ज रखोगे आपके जो रिजल्ट आएंगे उतने एक्यूरेट आएंगे, उतने सही आ सकते हैं और इस केस में आपके जो सैम्पलिंग एरर है वो भी रिड्यूस हो जाता है। सो सैंपल इन्वेस्टिगेशन में ये दोनों भी लॉ बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और ये दोनों भी law sampling sorry sample investigation से रिलेटेड होते हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा option C both. Next, action hypothesis are based on. इस क्वेश्चन में पूछ रहा है कि एक्शन हाइपोथेसिस कौन से ऑप्शंस पर बेस्ड होंगी। अब एक्शन हाइपोथेसिस ये होती क्या है? सो एक्शन वर्ड आ रहा है, that means it is related to your action research. Okay, so action research में जैसे हम किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कुछ इमीडिएटली उस प्रॉब्लम के अगेंस्ट एक्शन लेते हैं, इसलिए हम उसे कहते हैं action hypothesis, sorry action research. अब एक्शन हाइपोथेसिस क्या होती है? एक्शन रिसर्च में हम जब भी प्रॉब्लम के अगेंस्ट कुछ प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हैं सो उसके अगेंस्ट कुछ हाइपोथेसिस मेड करने को हम कहते हैं एक्शन हाइपोथेसिस। अब जैसे मैंने आपको इसके पहले भी कई लेक्चर्स में बताया कि एक्शन रिसर्च आपकी टीचिंग फील्ड में ज्यादा यूज करी जाती है, एजुकेशनल फील्ड में ज्यादा यूज करी जाती है। जैसे फॉर एग्जांपल एक्शन रिसर्च में आप एक्शन हाइपोथेसिस कैसे बनाओगे कि मान लीजिए एक क्लास में एक टीचर है, वो बच्चों को बता रही है कि मैप को किस तरीके से रीड करना है, किस डायरेक्शन में मैप को देखना है। अब बच्चों को समझ में नहीं आ रहा है किस डायरेक्शन में आपको मैप मैप है और मैप को रीड करना है। तो यहाँ पर टीचर क्या करेगी, इसके अगेंस्ट हाइपोथेसिस ले डाउन करेगी कि मैं और किस तरीके से बता सकती हूँ कि बच्चों को किस वे में कितना इजी मेथड होगा कि मैप को रीड करना। सो यहाँ पर टीचर इमीडिएटली कुछ हाइपोथेसिस ले डाउन करेगी और उसको सॉल्व करना स्टार्ट कर देगी। सो एक्शन हाइपोथेसिस किस चीज पर बेस्ड होती है? प्रॉब्लम पर, क्योंकि एक्शन रिसर्च भी हमारी प्रॉब्लम पर ही बेस्ड होती है जिसमें हम प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। मतलब प्रॉब्लम को कुछ cause of a problem, problem का क्या कॉज है उसे हम सॉल्व करने के लिए एक्शन हाइपोथेसिस का यूज करेंगे। सो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा option B, cause of hypothesis. Action research में कोई थ्योरी का आप यूज नहीं करते हो और रिसर्चर्स के एक्सपीरियंस का यूज नहीं किया जाता है, बल्कि किसी इमीडिएट प्रॉब्लम को सॉल्व करा जाता है, यानी प्रॉब्लम का हम कॉज फाइंड आउट करते हैं और एक्शन हाइपोथेसिस इसी पर बेस्ड होती है कि प्रॉब्लम का क्या कॉज हो रहा है। नेक्स्ट।
The snowball sampling method is useful when the universe is small and dash. इस क्वेश्चन में हम पूछ रहे हैं कि आप स्नोबॉल सैम्पलिंग मेथड जब यूज करते हो तो आप कब यूज करोगे? जब आपकी यूनिवर्स स्मॉल होती है और क्या होती है आपकी यूनिवर्स, क्या स्कैटर्ड होती है, स्पेसिफिक होती है, जनरल होती है, या फिर कॉन्सेंट्रेटेड होती है। तो हम पहले देखते हैं कि स्नोबॉल सैम्पलिंग क्या होती है। तो स्नोबॉल सैम्पलिंग जिसमें रिसर्चर का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रिसर्चर नहीं प्ले करते, यहाँ पर आपके जो रिस्पोंडेंट होते हैं ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए ये रिसर्चर है, रिसर्चर को स्टडी करना है पर्टिकुलर जो सिटी है उस सिटी में रहने वाले जो पर्सन है, कितने पर्सन ड्रग कंज्यूम करते हैं। तो जो भी ड्रग कंज्यूम करते हैं ये इजीली अपने आप को एक्सपोज नहीं करते हैं पर्सन। तो यहाँ पर रिसर्चर को उनके कुछ एक दो लोग मिल जाते हैं और उन्हीं एक दो लोग को रिसर्चर कहते हैं कि तुम और पर्सन को और रिस्पोंडेंट को सिलेक्ट कर कर लाओ जो ड्रग कंज्यूम करते हैं, क्योंकि ये ड्रग कंज्यूम करते हैं इनको पता होगा कि और ऐसे कौन से पर्सन हैं इस पर्टिकुलर सिटी में जो ड्रग कंज्यूम करते हैं। तो ये पर्सन और लोगों को सिलेक्ट कर कर लाएगा, फिर ये पर्सन भी और लोगों को सिलेक्ट कर कर लाएगा। तो यहाँ पर स्नोबॉल सैम्पलिंग में मेनली जो यूनिवर्स होती है वो बहुत स्मॉल होती है, क्योंकि इजीली लोग खुद को एक्सपोज नहीं करते कि हम ड्रग कंज्यूम करते हैं, ऐसा कोई भी नहीं करेगा। इसीलिए एक दो पर्सन रिसर्चर को मिल जाते हैं और उन, उन्हीं लोगों से रिसर्चर कहते हैं कि तुम और रेस्पोंडेंट को सिलेक्ट कर कर लाओ। तो याद रखना स्नोबॉल सैम्पलिंग में आपकी जो यूनिवर्स होती है वो काफी स्मॉल होती है एंड स्पेसिफिक होती है, क्योंकि आप एक स्पेसिफिक टॉपिक पर ही कुछ स्पेसिफिक लोगों पर ही आप रिसर्च कर पाओगे जो सिर्फ और सिर्फ ड्रग कंज्यूम कर रहे हैं। तो आपके जो यूनिवर्स है स्कैटर्ड नहीं होती, मतलब ज्यादा फैली हुई नहीं होती, बहुत कम होती है। सो स्कैटर तो हो नहीं सकता ऑप्शन। इसी तरीके से जर्नल, जर्नल भी नहीं हो सकती आपकी, स्पेसिफिक होगी क्योंकि यहाँ पर आपके पास बहुत ज्यादा लोग नहीं हैं। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट हो गया। फिर कॉन्सेंट्रेटेड, कॉन्सेंट्रेटेड यानी बहुत ज्यादा अमाउंट में एकदम स्पेसिफिक, ये भी नहीं हो सकती है। लेकिन आपकी जो स्नोबॉल सैम्पलिंग है, स्नोबॉल सैम्पलिंग मेथड में आपकी जो यूनिवर्स होती है बहुत स्मॉल होती है और एक स्पेसिफिक होती है, इसलिए यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option B specific. Next, When data collected is passed through one statistical method, organization, classification, tabulation, computation, etc. are called. इस क्वेश्चन में पूछ रहा है आपने एक डेटा कलेक्ट कर लिया फॉर एग्जांपल, उस डेटा पर आपने एक स्टैटिस्टिकल मेथड अप्लाई करा, मतलब आपने उस डेटा का मीन निकाला होगा, उसका मीडियन, मोड, उसका स्टैंडर्ड डिविएशन निकाला, देन उसको ऑर्गेनाइज किया आपने, उसको सिस्टमेटिकली उसको प्लेस किया, देन उसको आपने क्लासीफाई करा जिस ग्रुप में उस डेटा को होना चाहिए वहां पर आपने प्रॉपर उसको अरेंज कर दिया, देन टैबुलेशन कर दिया, मतलब आपने टेबल में उस डेटा को फिल कर दिया, एंड देन लास्ट आपने कंप्यूट कर दिया वैल्यूज को। सो उसे हम क्या कहते हैं उस डेटा को। सो याद रखना जब भी आपके पास जो डेटा मिल रहा है आप उस पर कुछ अप्लाई कर रहे हो, जैसे स्टैटिस्टिकल मेथड, उसको ऑर्गेनाइज कर रहे हो, उसको क्लासीफाई कर रहे हो, तो उससे हम कहते हैं कोई प्रोसेस डेटा होता है, क्योंकि आप उस डेटा पर कुछ काम कर रहे हो, तो उस डेटा को बोलेंगे हम एक प्रोसेस डेटा। उसको आपने एक प्रॉपर वे में जो इन्फॉर्मेशन लग रही है आपने सिर्फ उतना ही रखा, जो अननेसेसरी इन्फॉर्मेशन उसको आपने डिलीट कर दिया।
सो उसे हम कहेंगे वो एक प्रोसेस डेटा हो जाएगा। अब रॉ डेटा क्या होता है? रॉ डेटा वो होता है जो एक ओरिजिनल डेटा हो या फिर अनऑर्गेनाइज्ड डेटा हो। मतलब ऐसा डेटा जो आप मान लीजिए आपने सैंपल पर स्टडी परफॉर्म किया और सैंपल से आपको जो डेटा मिल रहा है आप उसे बोलोगे ओरिजिनल डेटा, क्योंकि यहाँ पर आपने उस डेटा को ना ही आपने उसका स्टैटिस्टिकल मेथड से कुछ आपने मीन मीडियन निकाला उसका, ना उसको ऑर्गेनाइज किया, ना आपने उसको क्लासीफाई करा, बस आपको एक डेटा मिल गया सैंपल से। सो वो एक ओरिजिनल डेटा होगा और अनऑर्गेनाइज्ड होगा, जिसका आपने उसको कुछ ऑर्गेनाइज नहीं किया, उसको उस पर कुछ मेथड्स ने अप्लाई किए, उसको क्लासीफाई नहीं किया, तो उसे हम कहते हैं एक raw data. So raw data और अनऑर्गेनाइज्ड डेटा इस क्वेश्चन का आंसर नहीं होगा। उसी तरीके से option D is personal data. Personal data क्या होता है? जो आपका खुद का डेटा हो, जैसे मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल आपका नेम, सर नेम, आपका एड्रेस, सो ये सारे आपके पर्सनल डेटा हो जाएगा। सो पर्सनल डेटा को आप ना ही उस पर आप स्टैटिस्टिकल मेथड अप्लाई कर सकते हो, ना ही उसको ऑर्गेनाइज कर सकते हो, तो यहाँ पर ऑब्वियसली आपका ऑप्शन डी भी इनकरेक्ट हो जाएगा और इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा option B process data. Next, questionnaire should have following number of questions. इस क्वेश्चन में हमें पूछा जा रहा है क्वेश्चनियर जो होता है जो कि आपका एक डेटा कलेक्शन टूल होता है, तो क्वेश्चनियर में कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस पॉसिबल हो सकते हैं या फिर कितने number of questions generally questionnaire में प्रेजेंट हो सकते हैं। सो याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एग्जाम में डेटा कलेक्शन टूल्स जैसे क्वेश्चनर्स, इंटरव्यू, ऑब्जर्वेशंस, ये जो आपकी डेटा कलेक्शन टूल्स हैं इन पे आपको कंपलसरी वन और टू क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पर कंपलसरी आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब क्वेश्चनर है, क्वेश्चनर क्या होता है? एक लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस, जिसमें एक लिस्ट होती है उसमें सारे रिसर्चर क्वेश्चंस प्रोवाइड कर देते हैं और रिसर्चर सॉरी जो रिस्पोंडेंट्स है उस रिसर्चर के आंसर्स का रिस्पॉन्स करते हैं। सो क्वेश्चन क्या होते हैं? ये स्ट्रक्चर्ड क्वेश्चन होते हैं। रिसर्चर पहले से ही इनको डिसाइड कर लेते हैं क्वेश्चंस को और जो आपके रिस्पोंडेंट है उनको बस यहाँ पर रिस्पॉन्स करना होता है। सो, याद रखिएगा क्वेश्चनर जो होते हैं क्वेश्चनर्स में ना ट्वेंटी क्वेश्चंस होते हैं, ना थर्टी, ना फोर्टी। मतलब क्वेश्चनर्स में जरूर नहीं है कि आप सिर्फ और सिर्फ टेन ही क्वेश्चंस पूछ सकते हो आपके रिस्पोंडेंट से, या फिर सिर्फ आप थर्टी क्वेश्चंस पूछ सकते हो, ऐसा कोई स्पेसिफिक नंबर नहीं होता है। आपकी नीड के अकॉर्डिंग आपको चाहिए कि आपका जो सर्वे है सर्वे में आपकी नीड के अकॉर्डिंग चाहिए, मतलब आपको ज्यादा क्वेश्चंस पूछना है, आपका जो ज्यादा डेटा आपको कलेक्ट करना है तो आप ज्यादा क्वेश्चंस भी पूछ सकते हो। जैसे फिफ्टी पूछ लिया आपने, हंड्रेड भी पूछ सकते हो आप, टू हंड्रेड भी पूछ सकते हो, तो अनलिमिटेड क्वेश्चंस भी पूछ सकते हो आप आपके क्वेश्चन में। तो यहाँ पर कोई आपके पास स्पेसिफिक नंबर नहीं होता है कि आपको सिर्फ थर्टी पूछना है, फोर्टी पूछना है, तो आप आपके नीड के अकॉर्डिंग पूछ सकते हो। सो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा according to need of survey. Next, what distinguishes the experimental method from the quasi experimental method? इस क्वेश्चन में भी पूछ रहा है कि एक्सपेरिमेंटल मेथड और क्वासी एक्सपेरिमेंटल मेथड में डिफरेंस क्या होता है। सो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन मैं आपको बता दूं, कई पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन में सेम क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है different different PhD entrance examination में। और मैं आपको बता दूं आपके एग्जाम में experimental method, quasi experimental method और जैसे एक्सपेरिमेंटल मेथड्स में और एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में आपके पास वेरिएबल्स होते हैं, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, डिपेंडेंट वेरिएबल और मॉडरेटिंग वेरिएबल, मॉडरेटिंग वेरिएबल और नेक्स्ट होता है कोफाउंडिंग वेरिएबल। सो इन वेरिएबल्स पर आपको कंपलसरी एक क्वेश्चन पूछा जाएगा और एक्सपेरिमेंटल और क्वासी एक्सपेरिमेंटल रिसर्च से क्वेश्चन कंपलसरी पूछा जाता है। सो, अब मैं बता दूं आपको एक्सपेरिमेंटल मेथड और क्वासी एक्सपेरिमेंटल मेथड में जो सेम चीजें होते हैं जिनमें इन दोनों में डिफरेंस नहीं होता है, जो सिमिलर चीजें होते हैं वो होती है साइंटिफिक स्टेटस, यानी आप साइंटिफिक वे से आपकी स्टडी परफॉर्म करते हो, साइंटिफिक वे से रिसर्च करते हो, उसमें आप साइंटिफिक थ्योरीज, साइंटिफिक प्रिंसिपल्स का यूज करते हो, सिस्टमेटिक मैनर में आप आपकी रिसर्च परफॉर्म करते हो। उसी तरीके से option B existence of independent variable, experimental method और क्वासी एक्सपेरिमेंटल मेथड, ये दोनों में भी आपके इंडिपेंडेंट वेरिएबल एग्जिस्ट करते हैं, प्रेजेंट होते हैं। Next sensitivity of the dependent variable. So experimental method और क्वासी एक्सपेरिमेंटल मेथड में आपका जो डिपेंडेंट वेरिएबल था आप बेसिकली इसको ऑब्जर्व करते हो, दोनों में आपका इंडिपेंडेंट एंड डिपेंडेंट वेरिएबल का रोल सेम ही प्ले होता है दोनों भी मेथड में। सो यहाँ पर आपका option A, B and C ये तीनों भी इनकरेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ये तीनों भी ऑप्शंस में आपको एक्सपेरिमेंटल मेथड और क्वासी एक्सपेरिमेंटल मेथड के डिफरेंस नहीं दिए हैं, बल्कि तीनों भी ऑप्शन में इन दोनों मेथड्स की सिमिलैरिटीज आपको दी गई है। अब जो डिफरेंस होता है आपके एक्सपेरिमेंटल मेथड और क्वासी एक्सपेरिमेंटल मेथड में ये होता है कि आपके जो आप रैंडम असाइन करते हो पार्टिसिपेंट्स को, ये रैंडमली आप असाइन नहीं कर सकते आपके क्वासी एक्सपेरिमेंटल मेथड में। अब जैसे कि एक्सपेरिमेंटल मेथड में आप आपके जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है इनको मैनिपुलेट करते हो, इनको रैंडमली आप असाइन करते हो, लेकिन ऐसा आप क्वासी एक्सपेरिमेंटल मेथड में नहीं करते हो, क्योंकि क्वासी का मतलब क्या होता है, आर्टिफिशियल। ओके, आप आर्टिफिशियली आप नेचुरल वे में इसको परफॉर्म नहीं करते हो, इसीलिए आप क्वासी एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में आप डायरेक्टली आपके जो पार्टिसिपेंट्स होते हैं उनको रैंडमली असाइन नहीं करते हो, ना ही आपके इंडिपेंडेंट वेरिएबल को मैनिपुलेट करते हो। तो यही डिफरेंस होता है एक्सपेरिमेंटल मेथड और क्वासी एक्सपेरिमेंटल मेथड में। तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा option D, the random assignment of participants to conditions. Next, dash is the way to solve the research problem in a systematic way. इस क्वेश्चन में हमें पूछ रहा है कि हमें दिए गए ऑप्शन में से कौन सा एक ऐसा ऑप्शन है जिसमें हम हमारी जो रिसर्च की प्रॉब्लम होती है उसे हम एक सिस्टमैटिक वे में सॉल्व करते हैं। यानी मान लीजिए आपकी कुछ रिसर्च की प्रॉब्लम है, एक्स वाई जेड आपकी कुछ रिसर्च की प्रॉब्लम है, यहाँ पर आपने इस प्रॉब्लम को आपको सॉल्व करना है, तो आप क्या करते हैं, एक सिस्टमैटिक मैनर में आपको रिसर्च की प्रॉब्लम आप सॉल्व करते हो। आप आपकी रिसर्च की प्रॉब्लम कैसे भी जिगजैग मैनर में सॉल्व करोगे तो आप अभी कभी रिसर्च ही नहीं कर पाओगे, क्योंकि आपकी जो रिसर्च होती है ये वन और टू मंथ्स की नहीं होती। आपकी रिसर्च आपको थ्री टू सिक्स ईयर्स तक आपकी रिसर्च चलती है, तो आपको एक सिस्टमैटिक वे में आपको रिसर्च को परफॉर्म करना होता है या फिर आपके रिसर्च की जो प्रॉब्लम होती है उसको सॉल्व करना होता है। तो ऐसा सिर्फ और सिर्फ आप Research Methodology में करते हैं।
सो Research Methodology में जैसे कि मैंने आपको अभी तक बताया है, आप किस तरीके से आपको स्टेप्स फॉलो करना है। Research Methodology में हर एक चीज आती है, रिसर्च के कैरेक्टरिस्टिक्स, किस तरीके से आपको उसको कैरेक्टरिस्टिक्स को फॉलो करना है, रिसर्च के में आपको कौन-कौन से एथिक्स फॉलो करना है, किस तरीके से आपको रिसर्च परफॉर्म करना है, कौन से प्रोसीजर, कौन से मेथड्स, कौन से स्टेप्स को आपको फॉलो करना है, किस तरीके से आपको रिपोर्ट लिखना है, उसके भी कुछ स्टेप्स होते हैं। वो सारी चीजें आप सिर्फ और सिर्फ Research Methodology में परफॉर्म करते हो। सो याद रखिएगा, Research Methodology एक ऐसा वे है जिसमें आप आपकी जो रिसर्च है, रिसर्च की प्रॉब्लम को सिस्टमैटिक वे में सॉल्व करते हो, यानी स्टेप बाय स्टेप हर एक स्टेप्स के पीछे आपके कुछ ना कुछ लॉजिक हो गया और प्रॉपर प्रॉपर एक ऑर्गेनाइज्ड वे में आप आपकी रिसर्च को परफॉर्म करते हैं। तो सिर्फ ऐसा आप Research Methodology में करते हो। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अब जो रिमेनिंग ऑप्शन है उन्हें भी हम देख लेते हैं। जैसे ऑप्शन ए टेक्निक, टेक्निक क्या होता है? एक मेथड, सिर्फ एक मेथड है। सिर्फ अगर आप आपकी रिसर्च में सिर्फ मेथड यूज करो तो क्या आपकी रिसर्च प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर पाओगे? नहीं। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा। उसी तरीके से option B research procedure, research में आप कौन कौन से प्रोसीजर यूज कर रहे हैं, कौन कौन से मेथड्स अप्लाई कर कर आपके रिसर्च को सॉल्व कर रहे हैं। अगेन प्रोसीजर का मीनिंग होता है मेथड्स। सो रिसर्च में सिर्फ आप मेथड्स यूज करोगे तो आप आपकी रिसर्च की प्रॉब्लम कभी सॉल्व नहीं कर पाओगे। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी इनकरेक्ट हो जाएगा। उसी तरीके से ऑप्शन डी रिसर्च प्रोसेस, सिर्फ आप आपके रिसर्च के प्रोसेस यानी आप रिसर्च के कुछ जैसे सेवन टू एट स्टेप्स है, उन्हीं स्टेप्स को उन्हीं प्रोसेस को अगर परफॉर्म करोगे तो क्या आप आपकी रिसर्च की प्रॉब्लम सॉल्व कर पाओगे? ये भी हम नहीं कह सकते। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। सो यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा Research Methodology, क्योंकि Research Methodology एक ऐसा वे है जिसमें आप आपकी रिसर्च की प्रॉब्लम को सिस्टमैटिक वे में सॉल्व करते हो। Next, written documents, newspapers, diaries, letter, trip description, etc. are the source of information used in. तो इस क्वेश्चन में हमें पूछ रहा है क्या आपके पास कुछ रिटन डॉक्यूमेंट्स है जैसे newspaper, diaries, letters, trip descriptions. तो ये सारे जो सोर्सेज है, इन सोर्सेज से आपको जो इन्फॉर्मेशन मिलेगी, आप कौन से मेथड में इन सोर्सेज की इन्फॉर्मेशन को यूज करोगे। सो, याद रखिएगा, जैसे हिस्टोरिकल, हिस्टोरिकल रिसर्च में, हिस्ट्री में भी आप जैसे पढ़ते हैं, आपके पास सारा पुराना डेटा होता है, यानी पास्ट में जो भी फेनोमेना अकर होता है उसको बताया जाता है। उसी तरीके से जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो न्यूज़पेपर, डायरीज, लेटर, यहाँ पर आपका जो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन ये सेकेंडरी होता है, यानी ये ऑलरेडी अवेलेबल डेटा होता है। सो जो ऑलरेडी अवेलेबल डेटा होता है ये हिस्टोरिकल मेथड में आप यूज करते हो। यानी हिस्टोरिकल रिसर्च में क्या होता है, जैसे पास्ट में जो हिस्ट्री हैपन्स होती है, जैसे world war, Indian Indian history, ये सारी जो हिस्ट्री होती है सारी आपको हिस्ट्री बुक में देखने मिलती है। तो वही होता है आपका हिस्टोरिकल मेथड। हिस्टोरिकल मेथड में ऑलरेडी जो अवेलेबल सोर्सेस है उसी का यूज करा जाता है, उसको एनालाइज किया जाता है और ये देखा जाता है कि प्रेजेंट में इसका कुछ यूज होता है या फिर यूज है या फिर नहीं है। सो, यहाँ पर ये जो डेटा है, ये जो सोर्सेज से आपको इन्फॉर्मेशन मिल रहा है, आप ये हिस्टोरिकल मेथड में यूज करोगे। अब रिमेनिंग ऑप्शंस में हम देख लेते हैं, जैसे case study method. Case study method में क्या होता है, आप फोर टू फाइव पीपल का ग्रुप बना लेते हैं और एक पर्टिकुलर टॉपिक चूज कर लेते हैं, एक स्पेसिफिक टॉपिक चूज कर लेते हो और उस पर आप, आप डिस्कशन कर लेते हो। जैसे मान लीजिए आपको कोई न्यू टॉपिक आपको जैसे मान लीजिए आपको कोई न्यू फोन लॉन्च करना है, तो उस फोन के बारे में आप उस पर्टिकुलर ग्रुप में फोर टू फाइव ग्रुप में आप फोर टू फाइव लोगों के बीच में आप उस टॉपिक को डिस्कस करोगे। सो यहाँ पर केस स्टडी मेथड से आपके पास जो भी डेटा आपको मिलेगा, जो भी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, एक न्यू मिलेगी। सो यहाँ पर आप केस स्टडी मेथड में पुरानी इन्फॉर्मेशन नहीं यूज कर सकते। इसी तरीके से स्टैटिस्टिकल मेथड, स्टैटिस्टिकल मेथड क्या होता है, जिसमें आप कोई मैथमेटिकल फॉर्मूलाज परफॉर्म कर कर कोई सॉल्व करते हैं, सोल्यूशंस फाइंड आउट करते हैं। जैसे किसी का मीन निकालोगे, पॉपुलेशन से इंफॉर्मेशन मिल रही है उसका मीन निकालोगे, मीडियंस का, स्टैंडर्ड डिविएशन। सो ये सारे आपके मैथमेटिकल से रिलेटेड टर्म्स है। सो स्टैटिस्टिकल मेथड में भी आप न्यू इन्फॉर्मेशन जनरेट करते हो। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी इनकरेक्ट हो जाएगा। उसी तरीके से option D evolutionary method. Evolutionary method क्या होता है, जिसमें लिविंग ऑर्गेनिजम्स के बारे में स्टडी की जाती है, उनके जो भी प्रॉब्लम्स होते हैं उनको सॉल्व करने के लिए इवैल्यूशनरी मेथड का यूज करा जाता है। जैसे जीन्स हो गए, ऑफस्प्रिंग्स, जीन्स, पेरेंट्स से कुछ प्रॉब्लम आ रही है, सो ये सारी चीजें जो होती है ये इवोल्यूशनरी मेथड में यूज करी जाती है, ज़्यादा करके बायोलॉजी फील्ड से ज़्यादातर रिलेटेड होती है। सो यहाँ पर हम प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। सो ऑब्वियसली यहाँ पर आपका ऑप्शन डी इनकरेक्ट हो जाएगा और इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा option A historical method. And thank you for watching this video. Good luck with your preparation and see you tomorrow with another video.